हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है मनोविश्लेषणवादी हिंदी आलोचना को स्पष्ट करें। मनोविश्लेषणवादी आलोचना हिंदी आलोचना पर आधुनिक व्यक्तिवादी चेतना का प्रभाव है। यह व्यक्ति की अनुभूतियों और उसके अंतर्जगत के विश्लेषण को कहीं अधिक महत्व देती है और इसके लिए मनोविज्ञान का एक प्रभावी उपकरण के रूप में इस्तेमाल करती है। स्पष्ट है कि मनोविश्लेषणवादी आलोचना का स्वरूप अंतर्मुखी होता है। इसके सैद्धांतिक आधार को निर्मित करने का श्रेय फ्रायड, एडलर और युंग को जाता है। इन तीनों में फ्रायड का मनोविश्लेषणवाद प्रमुख रूप से इसके सैद्धांतिक आधार को निर्मित करता है। फ्रायड मन के तीन खंडों की बात करता है, चेतन, उपचेतन और अवचेतन। वह मानव की गतिविधियों के निगमन में अवचेतन की महत्वपूर्ण भूमिका को मानता है। यही कारण है कि मनोविश्लेषणवादी आलोचना भी रचना को रचनाकार के व्यक्तित्व का प्रक्षेपण मानती है और इस बात पर जोर देती है कि व्यक्तित्व की पहचान अवचेतन मन से होती है। यह आलोचक से अपेक्षा करती है कि वह रचना की व्याख्या और विश्लेषण करते वक्त रचनाकार के व्यक्तित्व को अपेक्षित महत्व दे। फ्रायड अगर मनुष्य के व्यक्तित्व के विश्लेषण के क्रम में सेक्स, लिबिडो, अतृप्त, दमित यौनेच्छा को सर्वाधिक महत्व देता है तो एडलर लिबिडो की तुलना में अहं को कहीं अधिक महत्व देता है। उसका मानना है कि प्रत्येक व्यक्ति में यह स्थापना की स्वाभाविक प्रवृत्ति होती है और इसी की इच्छा एवं जीवन के यथार्थ का विरोध ही मानव मन की मुख्य समस्या है। वे इस आत्म स्थापना को हीनताबोध, हीन ग्रंथि से जोड़कर देखते हैं। यह इच्छा जीवन के तीन क्षेत्रों समाज, व्यवसाय और विवाह में अभिव्यक्त होती है। कार्ल युंग लिबिडो शब्द को कहीं अधिक व्यापक अर्थ में लेते हैं। इसमें कामवृत्ति और आत्मस्थापन की प्रवृत्ति दोनों सम्मिलित है। वे जीवनेच्छा को सर्वोपरि महत्व देते हैं जो विकास, क्रिया और जन्म तीनों लक्ष्यों में अपने को व्यक्त करती है। युंग को अंतर्मुखता और बहिर्मुखता के आधार पर व्यक्तित्व का विभाजन करते हैं। दूसरा, आलोचना की यह धारा साहित्य का मूल संबंध मनुष्य के बहिर्जगत की बजाय अंतर्जगत से मानते हैं और इसलिए प्रतीकात्मकता को अवश्य मानती है। इसकी दृष्टि में मनोविश्लेषण के जरिए मनुष्य के व्यक्तित्व के परत दर परत का उद्घाटन साहित्य का मूल प्रयोजन है। इसलिए भाषा विश्लेषण परक होनी चाहिए। ऐसे भाषा में बिंबात्मकता, अनुभूति प्रवणता और प्रतीकात्मकता होगी।
तीसरा, हिंदी आलोचना में मनोविज्ञान के प्रयोग का श्रेय आचार्य शुक्ल ही रिचर्ड्स के प्रभाव में मनोविश्लेषणवाद के सहारे रस सिद्धांत को लोकमंगलवादी व्याख्या को लेकर उपस्थित होते हैं। इसी प्रकार जब आचार्य शुक्ल कविता क्या है निबंध में कहते हैं, कविता हमें स्वयं के संकुचित दायरे से बाहर निकालकर मानवीयता की उच्च भूमि पर ले जाकर स्थित कर देती है, जहाँ पर हमारे लिए अपने सुख और दुख का महत्व नहीं रह जाता, वरन हम दूसरे के दुख से दुखी और दूसरे के सुख से सुखी होने लगते हैं। तो हृदय के मुक्त होने की यह प्रक्रिया एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया के रूप में हमारे सामने आती है। नंद दुलारे वाजपेयी भी यह कहते हैं कि मध्यकालीन काव्य की समस्त सांप्रदायिक और साधनात्मक प्रेरणाओं को नवीन मनोवैज्ञानिक और साहित्यिक प्रतिमानों में परिणत करना होगा। नवीन मनोविज्ञान की सहायता से यह कार्य अधिक सुगमतापूर्वक हो सकेगा। इसी को स्पष्ट करते हुए वे छायावाद नामक निबंध में कहते हैं, सूर के श्याम और मीरा के प्रभु विद्यापति और सूर को राधा चरित्र के रूप में तो भिन्न है ही, उनके निर्माण को मानसिक प्रेरणा भी एक नहीं है। मनोविश्लेषणवादी आलोचना का पूरा का पूरा ध्यान इसी मानसिक प्रेरणा के उद्घाटन पर है। लेकिन मनोविश्लेषणवादी आलोचना की धारा का वास्तविक विकास डॉक्टर नागेंद्र अजेय, इलाचंद्र जोशी और डॉक्टर देवराज के नेतृत्व में हुआ। हिंदी के कवि लेखक आलोचकों में अजेय इस बात के सबसे अधिक करीब ठहरते हैं। उन पर फ्रायड के मनोविश्लेषणवाद का गहरा प्रभाव है। वे तार सप्तक की भूमिका में लिखते हैं, आधुनिक मनुष्य यौन वर्जनाओं का पुंज मात्र है। स्वाभाविक है कि इन यौन वर्जनाओं के चित्रण के बिना न तो लेखक अपना दायित्व पूरा कर सकता है और न ही आलोचक इन यौन वर्जनाओं के उद्घाटन के बिना अपने आलोचकीय दायित्व का निर्वाह कर सकता है। आत्मनेपद में अजेय ने लिखा है, आधुनिक कविता पर मनोविज्ञान की गहरी छाप है। क्यों? क्योंकि व्यक्ति और उसकी परिस्थिति में इतना कम सामंजस्य और इतना तीखा विरोध कभी नहीं हुआ और उस विरोध के दबाव की कवि के मन पर गहरी छाप है, इतनी गहरी कि वह उसे सीधे सीधे व्यक्त भी नहीं कर पाता है, केवल ध्वनित करता है, केवल एक संकेत देता है, जिससे हम आगे बढ़कर उसे देख सकें। एक सौंदर्य होता है जो बाहर फुलवारी में बैठता है, एक होता है जो घर में रहता है और अतिथियों द्वारा देखा जा सकता है, एक और होता है जिसे हम बंद कमरे की खिड़की से आते हुए आलोक को देखकर अपनी संवेदना के सहारे ही मूर्त कर लेते हैं। मानसिक तनाव से धनुष की प्रत्यंचा सी तनी हुई, अंतर्जीवन को तीखी चेतना के स्तर सो संयत, लेकिन जीवन की विविधता के बोध से विश्रृंखला होती हुई भी आज की कविता का सौंदर्य इस तीसरी कोटि का ही सौंदर्य है। आगे भी अजय का फ्रायड के मनोविश्लेषणवाद से यह जुड़ाव बना रहता है, यद्यपि पहले वाला फोकस नहीं रह जाता। आधुनिक हिंदी कथा साहित्य और मनोविज्ञान में डॉक्टर देवराज की आलोचना पद्धति भी मनोविश्लेषणात्मक है। इन्होंने साहित्य को मनुष्य के चेतनामूलक जीवन का अंग कहा और यह स्पष्ट किया कि मनुष्य की जैविक प्रवृत्ति और मनोवैज्ञानिक प्रकृति में घनिष्ठ संबंध है। हमारे राग विराग और आकर्षण विकर्षण मूलतः जैविक प्रवृत्ति से निर्धारित होते हैं। जहाँ नरोत्तम सागर कुछ उपन्यासों के मूल्यांकन के लिए मनोविश्लेषण की पद्धति का सहारा लेते हैं, वहीं मुक्तिबोध कामायनी की रचना प्रक्रिया को स्पष्ट करने के लिए मनोवैज्ञानिक अंतर्दृष्टि का सहारा लेते हैं। इलाचंद्र जोशी साहित्य चिंतन में कहते हैं कि साहित्य का मूल उद्देश्य चरम सौंदर्य की अभिव्यक्ति के माध्यम से जीवनी शक्ति प्रदान करना है। यदि जैनेन्द्र ने मनोविश्लेषणवाद और गांधीवाद को मुलाने मिलाने की चेष्टा की तो इलाचंद्र जोशी ने मनोविश्लेषणवाद और मार्क्सवाद को। तीसरा, मनोविश्लेषणवादी आलोचना पर पूरी की पूरी चर्चा अधूरी रह जाएगी यदि डॉक्टर नागेंद्र की चर्चा न की जाए। डॉक्टर नागेंद्र को मनोविश्लेषणवादी आलोचना का एकमात्र द्वंद्व स्तंभ माना जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। फ्रायड के प्रभाव में अगर डॉक्टर नागेंद्र ने छायावाद की स्थूल के खिलाफ सूक्ष्म के विद्रोह की संज्ञा दी तो उसी के प्रभाव में वे देव और उनकी कविता, तुलसी और नारी और हरिकृष्ण प्रेमी के नाटकों का विवेचन लिखकर मनोविश्लेषणवादी आलोचना को व्यवहारिक धरातल पर उत्कर्ष प्रदान करते हैं। लेकिन आलोचना को इस धारा की सीमा यह रही कि इसकी छिटपुट उपस्थिति तो शुरू से अंत तक दिखती है, पर इसे हिंदी आलोचना की मुख्य धारा बनने का गौरव हासिल न हो सका। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।